अस्सलामुअलैकुम। इस वीडियो में आपके लिए INFOSYS की तरफ से एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूँ। इस अपॉर्चुनिटी के लिए आप इंडिया के किसी भी कोने से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं, स्टडी करते हुए साइड में अच्छा खासा अर्न करना चाहते हो, आपकी फैमिली को सपोर्ट करना चाहते हो, फिर ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए है। अगर आप स्टूडेंट हैं, आपके रेज्यूमे में INFOSYS के internship as an experience add करना चाहते हो, फिर ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए है। यहाँ पर INFOSYS की तरफ से आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। सो वीडियो पूरा ज़रूर देखिए, एलिजिबिलिटी समझिए, तभी अप्लाई कीजिए। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साइड वाले बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिए ताकि आप कोई अपडेट मिस ना करें। INFOSYS हायर कर रहा है इंटर्न्स पैन इंडिया लोकेशंस के लिए। यहाँ पर एनी स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, टेन प्लस टू और अबव, ठीक है। Ten plus two plus pursuing candidates यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपका कम्युनिकेशन इंग्लिश में एक्सेलेंट होना चाहिए, बोथ वर्बल प्लस रिटन। अगर आपको कुछ भी डाउट है रिलेटेड टू INFOSYS में कितने राउंड्स ऑफ इंटरव्यू होते हैं, क्या क्वेश्चंस पूछते हैं, अप्लाई करने के बाद कितने दिन में रिस्पॉन्स आता है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने INFOSYS का डिस्कशन ग्रुप का लिंक दिया है, आप ग्रुप ज्वाइन कर कर अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अप्लाई करने का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जब आप लिंक पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं INFOSYS का करियर पेज है। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है tell us about yourself. So first है first name as per your passport, फिर सेकंड है last name as per your passport. First email ID, जो करंट ईमेल आईडी आप यूज कर रहे हैं वो यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, एंड अल्टरनेटिव ईमेल आईडी। फिर आपको यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर मेंशन करना है, second additional mobile number, alternative mobile number, ठीक है। परमानेंट वर्क ऑथराइजेशन, यहाँ पर आपको आपकी कंट्री चूज करनी है। फिर आप क्या स्टडी कर रहे हो और कहाँ पर आप स्टडी कर रहे हो, यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स यहाँ पर मेंशन करनी है, ठीक है। Geo region, university name, current academic level and year, overall CGPA, academic concentration, ठीक है। की स्किल्स, आपको कौन सी स्किल्स आपकी अच्छी है, लाइक क्या आपको जावा अच्छे से यूज़ करना आता है, यूआई यूएक्स पाइथन जो भी आपको आता है यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो। यहाँ पर आपको तीन एरिया ऑफ इंटरेस्ट या फिर ज़्यादा यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऑप्शन है जिस चीज़ में आपको इंटरेस्ट है, like machine learning, artificial intelligence, chatbot, machine learning, deep learning, API, ठीक है, अडोब फोटोशॉप यहाँ पर आप चूज कर सकते हो। Project preference, select three preferences, ठीक है। कब आप इंटर्नशिप स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, और आप कब ख़त्म करना चाहते हो यहाँ पर आप मेंशन कर कर यहाँ पर आप आपका रेज्यूमे अपलोड कीजिए। यहाँ पर आप आपका कवर लेटर अपलोड कर कर यहाँ पर अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, आप खुद अप्लाई कीजिए and please do share with your friends. Video informative लगा लाइक कीजिए, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, आप मुझे सपोर्ट भी कर सकते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर। अल्लाह हाफिज़।